LUGGAGE CLAIM and CONVEYANCE CLAIM, इसमें हम देखेंगे कि LUGGAGE CLAIM के और CONVEYANCE CLAIM के क्या-क्या नियम हैं। LUGGAGE CLAIM, जब कोई PBOR एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन को ट्रांसफ़र होते हैं तो उन्हें अपने ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को रियम्बर्स करने के लिए LUGGAGE CLAIM दिया जाता है। LUGGAGE CLAIM के जो रेट है वो एज पर सेवन सीपीसी किस प्रकार से हैं, आइए देखते हैं। Pay लेवल सिक्स एंड अबव है तो वेट आपके पास सिक्स थाउजेंड के जी है और रेट रहेगा उसका फिफ्टी रुपीज़ पर किलोमीटर। इसी तरह लेवल फाइव में थर्टी थ्री थाउजेंड के जी तक और रेट रहेगा twenty five rupees per kilometre and pay level four and below है तो फिफ्टीन हंड्रेड के जी एंड रेट रहेगा फिफ्टीन रुपीज़ पर किलोमीटर। इसी तरह आपके पास अगर व्हीकल है और आप उसको भी अपने लगेज के साथ ले जा रहे हैं तो आपका लेवल सिक्स रहेगा तो उस या लेवल सिक्स से अबव रहेगा तो आप वन मोटरसाइकिल या फिर वन मोटर कार ले जा सकते हैं। और लेवल फाइव एंड बिलो है तो आपको वन मोटरसाइकिल, स्कूटर और मोपेड कोई भी एक आप ले जा सकते हैं। LUGGAGE CLAIM rule as per T R, आइए देखते हैं कि ट्रेवल रेगुलेशन दो हज़ार चौदह के एडिशन के हिसाब से कौन-कौन से रूल के तहत आप अपना LUGGAGE CLAIM सबमिट कर सकते हैं। एज पर रूल सेवेंटी जो टी आर का है वो कंडीशन है कि CLAIM for move of the family from old duty to new duty station, यानी आप जब अपने एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होते हैं, एक स्टेशन से जब आप किसी दूसरे स्टेशन पर ट्रांसफर होते हैं तो आपको रूल टी आर सेवेंटी कोट करना है और अपना CLAIM इसी रूल के तहत भेजना होता है। इसी तरह टी आर सेवेंटी टू, ये रूल के हिसाब से family of the PBORs will be entitled to free conveyance when joining head of the family at his duty station for the first time after marriage. अगर आप अनमेरिड होते हैं तो आपको रूल सेवेंटी टू के तहत आपको LUGGAGE CLAIM नहीं दिया जाता है, लेकिन जब आपकी शादी हो जाती है और आप उसके बाद अपनी फैमिली को अपने ड्यूटी स्टेशन पे लाना चाहते हैं तो उस वक्त आपको आपकी पत्नी के लिए CONVEYANCE अलाउंस दिया जाता है। और ये अलाउंस जो आपको दिया जाता है वो सिर्फ CONVEYANCE है, उसमें LUGGAGE CLAIM शामिल नहीं होता है। LUGGAGE CLAIM आपको आफ्टर मैरिज जब आप किसी एक स्टेशन से जहाँ पर आप अभी हैं वहाँ से किसी दूसरे स्टेशन पर ट्रांसफर होंगे तब आपको LUGGAGE CLAIM दिया जाएगा, साथ में आपको ट्रांसफर ग्रांट भी मिलेगा। इसी तरह रूल सेवेंटी थ्री, टी आर सेवेंटी थ्री कहता है, इसमें दो कंडीशंस होती हैं। एक तो है कि ओल्ड ड्यूटी स्टेशन से होम टाउन या एस पी आर या फिर होम टाउन एस पी आर से न्यू ड्यूटी स्टेशन। देखिए पहला है CLAIM for move of the family to home town S P R when accommodation is not available at new duty station. यदि किसी PBOR का ट्रांसफर होता है और वो न्यू ड्यूटी स्टेशन पर गवर्नमेंट एकोमोडेशन उसको नहीं मिलता है, अवेलेबल नहीं करा पाते हैं, तो उस कंडीशन में रूल 73 के तहत PBOR अपनी फैमिली को ओल्ड ड्यूटी स्टेशन पर ही या फिर होम टाउन पर या एसपीआर पर कहीं पर भी वो रख सकता है, और जब वो वहाँ से अपनी फैमिली को शिफ्ट करेगा तो उसको LUGGAGE CLAIM दिया जाएगा। और LUGGAGE CLAIM old duty station से होम टाउन या ओल्ड ड्यूटी स्टेशन से एसपीआर, इसमें से भी जो भी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस रहेगा उसका ही आपको LUGGAGE CLAIM दिया जाएगा। इसी तरह CLAIM for move of the family from home town SPR to new duty station. अब मान लीजिए आपका फैमिली होम टाउन पे है, एसपीआर में है और फिर वो न्यू ड्यूटी स्टेशन पे आपके साथ आते हैं, तो उस वक्त आपको LUGGAGE CLAIM मिलेगा, प्रोवाइडेड कि वहाँ पर आपको गवर्नमेंट मेरिट एकोमोडेशन मिला है। इस रूल के अंतर्गत यदि LUGGAGE CLAIM आपको मिलता है तो आपको अपनी फैमिली को एक साल तक वहाँ रखना होगा, यानी कि आप अपनी फैमिली को एक साल तक वहाँ से शिफ्ट नहीं कराएँगे, और शिफ्ट करा भी देंगे लेकिन उसके लिए आपको LUGGAGE CLAIM नहीं दिया जाएगा। इसी तरह रूल, अ, टी आर सेवेंटी फोर, आइए देखते हैं इसके तहत क्या है। यदि किसी PBOR को रोटेशनल बेसिस पे गवर्नमेंट एकोमोडेशन मिलता है या उसे वैकेंट करना पड़ता है क्योंकि उसका टेन्योर कंप्लीट हो जाता है, तो PBOR को ड्यूटी स्टेशन से उसके होम टाउन या एसपीआर तक या फिर होम टाउन या एसपीआर से उस ड्यूटी स्टेशन पर जहाँ पर वो पोस्टेड है उसके लिए उसे LUGGAGE CLAIM दिया जाएगा रूल 74 के तहत। इसी तरह अगर डिस्चार्ज हो जाते हैं, सुपरएनुएशन है, फाइनल सेटलमेंट हो गया है और उनको जाना है तो, तो भी उनको LUGGAGE CLAIM दिया जाएगा और वो टी आर टू हंड्रेड के अंतर्गत आता है। इसमें दो चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है कि होम टाउन से एसपीआर या एसपीआर से होम टाउन आपको LUGGAGE CLAIM एडमिसिबल नहीं होगा, मतलब वहाँ पे आपको LUGGAGE CLAIM नहीं मिलेगा। इसी तरह जब भी आप होम टाउन या एसपीआर की बात कर रहे हैं तो उसमें जो भी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा उसी का LUGGAGE CLAIM आपको मिलेगा। Time period for submission of LUGGAGE CLAIM, तो कोई भी क्लेम हो आपको 60 दिन के अंदर अंदर अपनी जर्नी कंप्लीट करने के बाद आपको ये क्लेम पीआर में भेज देना है। अगर आपने एडवांस लिया है तो आपकी कंप्लीशन ऑफ जर्नी की डेट के बाद एक महीने के अंदर अंदर आपको अपना क्लेम पीआर में भेज देना है।
CONVEYANCE CLAIM, आइए देखते हैं इसका क्या रूल है। जब आपका ट्रांसफ़र होता है तो आप अपने ओल्ड ड्यूटी स्टेशन से न्यू ड्यूटी स्टेशन पे जाते हैं, या फिर ओल्ड से आप होम टाउन जाते हैं, या फिर होम टाउन से अपने न्यू ड्यूटी स्टेशन पर आते हैं, तो आपको टीआर रूल के तहत CONVEYANCE CLAIM दिया जाता है। एज पर सेवन सीपीसी देखिए क्या है इसका, Pay लेवल सिक्स टू इलेवन अगर है तो इकोनॉमिक क्लास बाय एयर और एसी टू बाय ट्रेन, इसके लिए आपका ट्रेवल एंटाइटलमेंट रहेगा। And Pay level five and below है तो AC three class by train और चेयर कार बाय ट्रेन, इनमें से आप किसी में भी अपनी यात्रा कर सकते हैं और उसका CLAIM ले सकते हैं।